हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? मैं हूं पुष्पा और आप देख रहे हैं PK स्वादिष्ट व्यंजन एंड Vlogs. तो चलिए आज हम बहुत ही कम टाइम में बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी स्वीट्स बनाएंगे जो बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। तो अगर कोई भी फेस्टिवल हो या ऐसे भी खाने का मन कर रहा है और आपके पास बहुत ही कम टाइम है और समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा मिठाई बनाएं, तो ये मिठाई आप बनाकर खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो चलिए बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम फुल फैट का दूध ले लिए हैं एक लीटर। इसे हम गर्म करेंगे और गर्म करने के बाद इस दूध को हम पनीर बनाएंगे। तो देखिए ये साइट्रिक एसिड ले लिए हैं और आधा चम्मच से भी कम है और उसको तीन चार चम्मच पानी में घोलने के लिए रख देंगे और जब ये घुल जाएगा तो इसी से हम दूध को फाड़ेंगे। चाहे तो आप विनेगर से या नींबू से भी फाड़ सकते हैं दूध को और पनीर बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ दूध गर्म हो चुका है, खौल आ गया है। अब इसमें हम गैस को ऑफ करके और दो मिनट बाद इसे हम डाल देंगे और चला लेंगे। देखिए इस तरीके से अगर दूध को फाड़ के पनीर बनाएंगे तो पनीर बिल्कुल ही सॉफ्ट बनेगा। खौलते हुए एकदम से दूध में साइट्रिक एसिड नहीं डालनी है, फ्लेम को बंद करके दो मिनट बाद डालना है। और देखिए यहाँ पर हम एक छन्नी ले लिए हैं और क्या करेंगे, इसी में हम छान लेंगे पनीर को और पानी इसको हम अलग कर देंगे। और तीन से चार पानी से अच्छे से इसको हमें पनीर को साफ़ कर लेना है, धोना है। और देखिए बहुत ही पौष्टिक वाला पानी है, इसे सब्जी में भी डाल सकते हैं या फिर आटा गूँथ लीजिएगा, बहुत ही हेल्दी होता है। और देखिए अच्छे पानी से इसे हम तीन चार पानी से अच्छे से हम क्लीन कर देंगे ताकि इसका जो साइट्रिक एसिड का जो थोड़ा खटास होता है वो निकल जाता है। और पनीर को ऐसे ही हम बिल्कुल छान के अच्छे से और चम्मच से ऐसे करके हम रख देंगे। चाहे तो आप कपड़ा में भी इसे अच्छे से निचोड़ सकते हैं और नहीं तो ऐसे भी इसे रख देंगे ना एक दो डेढ़ घंटे के लिए तो इसका पानी बिल्कुल ही निकल जाएगा और पनीर एकदम से सॉफ्ट रहेगा। अब हम आगे के प्रोसेस करते हैं। तो देखिए यहाँ हम आधी कटोरी जितना स्वाद के अनुसार चीनी ले लिए हैं और आठ आठ दस काजू ले लिए हैं इसमें और चार पाँच ले लिए हैं बादाम और इलायची। इसे अच्छे से हम ग्राइंड करेंगे।
और देखिए यहाँ पे हम ग्राइंड कर चुके हैं। देखिए महीन पाउडर बना लेना है। बहुत ही इजी तरीका है इस मिठाई को बनाना। देखिए यहाँ हम एक बाउल लेंगे, उसमें हम पिसी हुई चीनी और काजू जो इसमें हम सब पीस के रखे हैं उसको हम मिश्रण को रख लेंगे। और यहाँ पर हम देखिए कोकोनट का बुरादा लिए हैं और यहाँ मिल्क पाउडर है। और सभी को अच्छे से हम क्या करेंगे ना कि मिक्स कर लेंगे। चार पाँच चम्मच जितना मिल्क पाउडर था और और छोटी कटोरी से एक कटोरी था नारियल का बुरादा। और देखिए यहाँ पनीर कितना सॉफ्ट हो गया है, अब हम इसमें ऐड कर लेंगे। देखिए अब हम क्या करेंगे ना, अपने हाथों के सहायता से इसे मिक्स करेंगे। जैसे आप डो लगाते हैं ना, वैसे हमें करना है। हल्के हल्के हाथों से इसे हमें मिक्स कर लेना है। और जब ये प्रॉपर तरीके से मिक्स हो जाएगा तो हम आगे की प्रक्रिया करेंगे। देखिए ऐसे ही हमें करना है। देखिए ये एकदम से प्रॉपर डो जैसा ही बन रहा है। बहुत ही कम टाइम में बहुत ही हेल्दी मिठाई बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए हमें ऐसे ही बना लेना है। और देखिए डो कितना घी इसका निकला है, हाथ में भी लग गया है। अब हम क्या करेंगे, इसे एक शेप देंगे। तो देखिए इसको अच्छे से मिक्स पहले कर लेना है, अपने हाथों के सहायता से अच्छे से मिला लेना है और सेट कर लेना है। तो आप जैसा आप चाहें अपना मनपसंद शेप दे सकते हैं। गोल गोल पेड़ा जैसे भी बना सकते हैं या फिर स्क्वायर में भी दे सकते हैं, रेक्टेंगल दे सकते हैं। तो एक बटर पेपर ले लिए हैं, उसको अच्छे से ऐसे शेप दे दिए हैं। और क्या करेंगे कि एक से डेढ़ घंटे के लिए इसे फ्रिज में हम रख देंगे। अगर जल्दी में है तो फ्रीज़र में मात्र दस मिनट ही रखिएगा, फिर भी ये सेट हो जाएगा। पर फ्रिज में एक दो दो घंटे रखने से ठीक हो जाता है। और देखिए हम फ्रिज में रख के सेट कर लिए हैं, डेढ़ से दो घंटे बाद इसे हम निकाल लिए। देखिए प्रॉपर ये सेट हो चुका है। अब हम इसे क्या करेंगे, कट लगा लेते हैं।
तो देखिए, एक धार वाला जो चाकू दांत वाला आता है उससे हम कट कर रहे हैं। उससे कट करने में ना बहुत आसानी से कट हो जाता है और आधे इंच की मोटाई पे इसे हम काट रहे हैं और बहुत ही हेल्दी मिठाई बनकर तैयार होगा। चाहे तो आप इसमें कलर फूड भी डालकर दो रंगों में भी बना सकते हैं, बट हम यहाँ एक ही रंग में बनाए हैं। और अपने मन पसंद के अनुसार भी आप शेप्स इसे दे सकते हैं। तो देखिए बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। अब हम एक प्लेट में इसे हम गार्निश कर रहे हैं। कुछ पिस्ता से इसे हम गार्निश कर लेंगे प्लेट में रख करके। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा पिस्ता कट करके इसे हम अच्छे से गार्निश कर लेंगे। देखिए बहुत ही हेल्दी और टेस्टी इजी तरीके में घर पे ही कुछ सामानों से बनकर हमारा मिठाई तैयार हो गया है। और बाज़ार से जो मिठाई महँगी वाली मिलती है उससे ये बिल्कुल ही हेल्दी और इजी मिठाई बनाना है। देखिए हम तोड़कर भी दिखाएँ। तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो कैसा लगता है कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। और मिलते हैं फ्रेंड्स फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।